नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में कोरोना का संक्रमण पिछले एक सप्ताह से जिस तरह पूरे बिहार और खासकर राजधानी पटना में फैला है, वो बिहार के साथ ही केंद्र सरकार के लिए भी एक बड़ा चिंता का विषय है। पटना में कोरोना संक्रमण की स्थिति कितनी खराब है, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि शनिवार के रिपोर्ट के अनुसार पटना में कोरोना संक्रमण का मामला 3580 को पार कर गया है। पटना में मरीजों की बढ़ती संख्या के कारण कोरोना संदिग्ध लोगों को जांच कराने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। कोरोना के जांच केंद्र कम होने के कारण उन्हें दर दर भटकना पड़ रहा था, लेकिन लेकिन अब पटना वासियों के लिए थोड़ी राहत भरी खबर है। अब किसी कोरोना संदिग्ध व्यक्ति को जांच के लिए भटकना नहीं पड़ेगा, क्योंकि सरकार ने पटना शहरी क्षेत्र के 25 जगहों पर रैपिड एंटीजन टेस्ट शुरू कर दिए हैं। इसके अलावा पटना के शहरी क्षेत्र में पांच मोबाइल वैन टीम की भी व्यवस्था की गई है, जैसे कि जानकारी मिली है, जो कंटेनमेंट जोन के अंदर संकटग्रस्त समूह या फिर वृद्ध लाचार जिन्हें जांच केंद्र तक जाने में सहूलियत नहीं है, उनके पास जाकर जांच करेगी। मोबाइल वैन के संबंध में अगर अधिक जानकारी चाहिए तो पटना जिले के जिला चिकित्सा नियंत्रण कक्ष zero six one two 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 four nine nine six four, एक बार फिर से नंबर रिपीट कर दे रहा हूं, जिला चिकित्सा नियंत्रण कक्ष का zero six one two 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 four nine nine six four से संपर्क कर आप और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब उन 25 संस्थानों के नाम भी आपको बता देते हैं जहां कोरोना जांच की व्यवस्था की गई है। शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सिक्स सी गर्दनीबाग, जया प्रभा अस्पताल कंकड़बाग, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र मारूफगंज, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र कंकड़बाग, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र कौशल नगर, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सचिवालय परिसर, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पूर्वी लोहानीपुर, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र शास्त्री नगर, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र रुकनपुरा, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र संदलपुर, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र दीघा मुसहरी, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पोस्टल पार्क, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बड़ी पहाड़ी, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र चांदपुर बेला और शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र दीदारगंज, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र दाऊदपुर बगीचा, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र गुलजार बाग, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र झखरी महादेव, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र आलमगंज, न्यू गार्डिनर रोड अस्पताल आयकर गोलंबर, लोकनायक जयप्रकाश अस्पताल राजवंशी नगर, गुरु गोविंद सिंह अस्पताल पटना सिटी, होटल पाटलिपुत्र अशोक वीरचंद पटेल पथ, गर्दनीबाग अस्पताल गर्दनीबाग, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पश्चिमी लोहानीपुरी। इन सभी 25 जगहों पर यह जांच निःशुल्क है, यानी जांच के लिए आपको किसी प्रकार की पैसे देने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन इन जांच केंद्रों पर सर्दी, खांसी, बुखार, सांस लेने में तकलीफ आदि कोरोना लक्षण युक्त मरीजों की ही जांच की जाएगी। अगर आप में कोरोना के लक्षण नहीं है लेकिन आपको लगता है कि आप किसी संक्रमित व्यक्ति के कांटेक्ट में आए हैं, तो आप जिला नियंत्रण कक्ष या फिर राज्य नियंत्रण 104 से संपर्क कर इस संबंध में जानकारी ले सकते हैं। बेवजह जांच केंद्र पर जाने से बचें, वहां भीड़ ना लगाएं क्योंकि कोरोना भीड़ में ज़्यादा तेजी से फैलता है। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।